Dear students, हम Components of Language की स्टडी कर रहे हैं। uh, इससे पहले uh, मैं चार मॉड्यूल, चार कंपोनेंट्स पे बात कर चुका हूँ और अब फिफ्थ वन है Semantics. Semantics Semantics क्या है, हम इससे क्या मुराद लेते हैं? Semantic is the study of meaning. What is meaning? How is meaning created in language? देखिए, मैंने बात की कि सबसे पहले हम साउंड्स बनाते हैं, ठीक है। साउंड्स से आगे फिर उसको हम डिफरेंट साउंड्स को आ, फिर नेक्स्ट हम क्या करते हैं, वर्ड्स बनते हैं। वर्ड्स से आगे फिर उनके सेंटेंसेस बनते हैं, ठीक है। तो सेंटेंसेस में जो है वो हमने लैंग्वेज के अंदर मीनिंग्स की बात करनी है। यानी ये जो फिफ्थ आपका है कंपोनेंट ऑफ लैंग्वेज, ये मीनिंग की बात कर रहा है। How is meaning created in a language, किसी भी ज़ुबान में मीनिंग कैसे बनाए जाते हैं, ठीक है। और how do people understand language and why do we, यानी लोग कैसे उसको अंडरस्टैंड करते हैं लैंग्वेज को और क्यों, और आ, किस तरह उसका मतलब है उसको वो इस तरह होगा ना कि अगर हम सही तरतीब के साथ, जैसे मैंने प्रीवियस कंपोनेंट में बताया कि हम लैंग्वेज में वर्ड्स की सेंटेंस के अंदर सही तरतीब से उसको जोड़ेंगे तो बनाएंगे तो फिर उसका सही मफ़हूम कन्वे होगा, ठीक है। तो ये Semantics हमें जो आगे बता रहा है, one of the main reason we use language is to pass meaning. हम अपने मीनिंग कन्वे करने के लिए दूसरे एक पर्सन से दूसरे पर्सन को कन्वे करने के लिए हम बात करते हैं और जो मफ़हूम हम दूसरों को कम्युनिकेट करते हैं वो Semantics डील करती है उनके साथ, सिमेंटिक उनसे डील करती है, उनके बारे में बात करती है। तो इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि ये कंपोनेंट भी आ, बहुत ज़रूरी है। और जो लैंग्वेज के अंदर आ, जो फ़िक्रों को, अल्फाज को, स्टेटमेंट्स को हम उनके मीनिंग्स कैसे दूसरों को कन्वे करेंगे, वो डेफिनेटली उस सूरत में कन्वे होंगे कि जब वो सही तरतीब के साथ होंगे और सही प्लेसमेंट ऑफ वर्ड्स पर होंगे, तब जाके वो करेंगे। सो ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर क्या है of language helps us understand the language. तो एक्चुअली ये भी जो है क्या है, ये ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर है। Semantics हमें ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर भी बताता है लैंग्वेज का, तो इस तरह हमें ये पता चलता है इनका। और।
Semantics क्या है? Refers to the ways in which a language conveys, कि जिस जिस तरह लैंग्वेज मीनिंग्स कन्वे करती है वो हम स्टडी करते हैं Semantics के अंदर। ठीक है, तो बेस, बेसिकली ये क्या हुआ, Semantics क्या है, ये ways of conveying meanings in a language, ये होगा इसका। तो semantics move beyond to literal meaning of the words in a language. जो लफ्ज़ी मीनिंग होते हैं ये उनसे मावरा होता है, ये उस तरह नहीं होता, क्योंकि बात यह है कि किसी भी लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करने के लिए हम अगर लफ्ज़ी तर्जमा करेंगे तो शायद उसका मफहूम उस तरह कन्वे नहीं होगा, वो फ़र्क पड़ जाएगा। तो जो हमने इसको, जो Semantics में हमने लिटरल मीनिंग की बात नहीं करनी, हमने पूरे स्टेटमेंट के ट्रू मीनिंग्स के हवाले से बात करनी है। और तो literal meanings in a word, literal meanings of word in a language and its culture dependent. अब ये भी जहन में रखें कि वर्ड्स जो होते हैं कल्चर डिपेंडेंट होते हैं। अब मैं आपको एक अपनी पर्सनल एग्जांपल देता हूँ। मैं 2009 में ऑस्ट्रिया गया, वियना का कैपिटल सिटी है, तो मैंने जो बुक कराया होटल वहाँ, वो इंग्लिश में वहाँ लिखा हुआ था एटेप, उस होटल का नाम था एटेप, लेकिन वो जो वहाँ रिसेप्शनिस्ट थी वो उसको कह रही थी अता पतू, वो अपनी लैंग्वेज में उसको अता पतू के नाम से उसको बुला रही थी, जो कि टैप से बिल्कुल डिफरेंट है। तो इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि डिफरेंट लैंग्वेजेस में भी जो मीनिंग्स हैं वो बदल जाते हैं। तो ये अब आपके सामने जो vertebrates, animals and back bones, vertebrates वो एनिमल्स होते हैं जिनकी बैक बोन्स होती है। तो अब ये मिसालें आपके सामने हैं, ह्यूमैनिटीज़, फिर है बर्ड्स हैं, फिश है, रेप्टाइल्स हैं, एम्फीबियंस है। तो आप देखें इनको, इनके जो एग्जाम्पल इसके साथ इसको मतलब मैच कर रहे हैं, इनको आप देखें ह्यूमन बीइंग्स के तहत या वर्टिब्रेट्स जिनमें रीढ़ की हड्डी होती है, फिर इसी तरह बर्ड्स हैं जो फ्लाई करते हैं, फिर आगे फिश है ये स्विम करती है, और फिर जो रेंगते हैं रेप्टाइल्स, ये आपके सामने टोटाइल, टर्टल और ये नीचे और इस तरह आगे, फिर है जो एम्फीबियन जो छलांगे मारते हैं जैसे फ्रॉग है। तो ये मतलब ये है जो Semantics है हमें ये बताती है कि हमने मीनिंग्स को किस तरह मतलब ट्रू मीनिंग्स अदा करने हैं और लिटरल मीनिंग्स नहीं बल्कि उस सेंटेंस के मुताबिक उन मीनिंग्स को अदा करना है।